नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के हमारे इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं ग्राफ्टेड बैगन टमाटर की खेती के बारे में। इसमें आप यदि प्रति एकड़ के हिसाब से जो है इसकी खेती करना चाहते हैं तो इसमें कितनी लागत आने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपने पिछले हमारे सेकंड लास्ट वीडियो में देखा होगा कि उसमें हम जो है वह एक Rajpur की नर्सरी में, गवर्नमेंट की नर्सरी थी, वहाँ पर हम गए हुए थे। तो हमने वहाँ पर जो है वह ग्राफ्टेड बैंगन और टमाटर की ग्राफ्टिंग होते हुए देखा, उसकी प्रोसेसिंग को समझा, उसकी नर्सरी किस तरह से तैयार होती है उसको समझा और उसके फ़ायदे के बारे में हमने वहाँ पर समझा। तो उसके बारे में हम आज आप लोगों से चर्चा करने वाले हैं कि आखिरकार हम जैसे ग्राफ्टिंग में आते हैं, ग्राफ्टिंग टमाटर या फिर बैंगन की खेती करते हैं तो उसमें हमको कितना फ़ायदा मिलने वाला है, उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले साथियों, इसकी जो आवश्यकता हमको क्यों पड़ी ग्राफ्टिंग बैंगन या फिर इसी टमाटर की खेती की, तो साथियों इसकी जो आवश्यकता है इसकी उसकी खूबियों में छुपा हुआ है। सबसे पहले तो जैसे बहुत से एरिया में जो टमाटर की खेती करना चाहते हैं किसान, लेकिन कर नहीं पाते थे क्योंकि उनको बिल्ड की प्रॉब्लम काफ़ी अधिक देखने को मिलती थी, तो वहाँ पर खेती करना एक चैलेंजिंग हो जाता था। तो उसके लिए जो है ग्राफ्टिंग टमाटर की यदि वो खेती करते हैं तो उनके लिए काफ़ी बेहतर रहने वाला है, क्योंकि ग्राफ्टिंग होने के बाद जो है वो उसकी बिल्ड की जो प्रॉब्लम होती है वह पूरी तरीके से सॉल्व हो जाती है। वो बिल्ड से लड़ने की रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी अच्छी होती है। उसके बाद फिर साथियों वहाँ पर मैंने देखा तो समझा कि ग्राफ्टिंग जो की जा रही थी वहाँ पर, उसमें पौधे में दो अलग-अलग पौधों को जोड़कर ग्राफ्टिंग की जाती है। बहुत से किसान भाई जान रहे होंगे, आप देख रहे हैं वो भी इस चीज़ को जान रहे होंगे। तो वहाँ पर जो है वह नीचे का जो पौधा होता था उसको कहा जाता था रूट स्टॉक और ऊपर के पौधे को कहा जाता था सायन। तो इस तरह से दो पौधों को जोड़ा जाता था। अब दो पौधों में जो रूट स्टॉक होता था, नीचे का जो होता था, मेरे हाथ में आप भी देख पा रहे हैं, ये भी जंगली टमाटर का ही पौधा है। तो इस तरह से जंगली टमाटर जो होता था, आ, सोलमेल, आ, सोलन, ऐसा करके जो आता है, जंगली पौधे को लेने का मुख्य कारण उसमें ये था कि जो जंगली पौधे होते हैं उसमें कम पानी में भी वह सर्वाइव कर पाते थे, रोग प्रतिरोधक क्षमता उसमें काफ़ी अधिक देखने को मिलती थी। मैनेजमेंट के बारे में बात करें तो उसके कुछ गुण थे, और जैसे इसमें सायन में जो लेते थे वीएनआर का, बैंगन में बात करें तो उन्होंने वीएनआर का जो है वह 212 लिया हुआ था, और टमाटर में बात करें तो उन्होंने लिया हुआ था सिजेंटा का 3150, इसको लिया हुआ था। तो ऐसे उन्होंने दो वैरायटी को जोड़ा हुआ था। तो इसकी जो आप जैसे कि जानते हैं वीएनआर का 212 काफ़ी फेमस है बैगन को लेकर के, उसकी कुछ प्रॉपर्टी होगी, गुण होंगे और जंगली पौधे के गुण होंगे, दोनों को जोड़ करके काफ़ी बेहतरीन कॉम्पोजिशन निकलने वाला था, जो कि हमारे किसान भाइयों को रोग प्रतिरोधक क्षमता जैसे मैंने बताया, बिल्ट के प्रॉब्लम जैसे बताया, ये सबसे दूर है, कम पानी में भी। और सबसे अच्छी खास बात यह है साथियों, ये हमको साल भर तक प्रोडक्शन देने वाला है। हमारी जो नॉर्मल क्रॉप होती है वह हमको तीन से चार महीने ही प्रोडक्शन दे पाती है। ये जो है हमको साल भर चलने वाली फसल है। यदि इसका हम अच्छे से मैनेजमेंट करें तो ये हमको साल भर तक उत्पादन देने वाली है। और साथ ही साथियों इसमें जो है वह मैनेजमेंट काफ़ी कम देखने को मिलता है, तो ये इसके खासियत ही इसकी आवश्यकता का कारण बना हुआ है। तो क्या यदि आप इसकी खेती में आना चाहते हैं तो आप लोगों को आना चाहिए, तो उसकी लागत के बारे में हम बात करेंगे, या फिर जैसे अगर विचार बना रहे हैं तो आप ये सब प्रॉपर्टीज़ हैं, इसको आप देखते हुए आप इसकी खेती में आ सकते हैं। तो अब साथियों इसमें हम बात करें कि आखिरकार ये इतना महंगा क्यों निकल कर आता है। तो जैसे कि मैंने बताया, इसमें रूट स्टॉक में एक अलग पौधा तैयार किया जाता है और सायन में एक अलग पौधा तैयार किया जाता है। तो इस तरह से दो पौधे को जोड़ा जाता है। तो इसमें मेन जो है वह दोनों पौधों को अलग-अलग तैयार किया जाता है, तो उसका एक अलग कॉस्ट बैठ जाता है। polyhouse के अंदर भी एक छोटा सा टनल बनाया जाता है जहां पर ह्यूमिडिटी को मेंटेन किया जाता है 80% और टेम्परेचर रखा जाता है 27 टू 30 डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह से उसमें मैनेजमेंट काफ़ी अधिक देखने को मिलता है, लेबर कॉस्ट भी देखने को मिलता है और समय, समय भी काफ़ी अधिक निकल कर आता है। फिर उसके बाद फिर उसको एक हफ्ते दस दिन तक रखा जाता है, फिर हार्डनिंग के लिए ले जाया जाता है। तो इस तरह से इसमें समय भी काफ़ी अधिक लग जाता है। कुल मिलाकर बात ऐसी है कि समय और लेबर कॉस्ट और दो पौधे, इस तरह से इसका रेट निकल कर आता है दस से बारह रुपये, तो इस बीच में आता है। यदि आप इसकी प्रति एकड़ के हिसाब से खेती करना चाहते हैं तो इसका जो है पौधा किस तरह से रोपाई करनी है उसके बारे में बात करें तो कितने नंबर्स ऑफ प्लांट आप लोगों को लगेंगे। एक एकड़ में साथियों आपको बेड तैयार करना है, पाँच फीट पाँच फीट की दूरी में आप जो है बेड तैयार कर सकते हैं और पौधे से पौधे की दूरी जो है वह तीन फीट होगी। तो इस तरह से आप प्रति एकड़ में तीन हज़ार प्लांट, प्लांट आपको लगने वाले हैं। तो तीन हज़ार और दस रुपये एवरेज माने तो तीस हज़ार रुपये का आपका सिर्फ पौधा ही आ जाने वाला है। फिर ड्रिप और मल्चिंग आपको करना आवश्यक है, क्योंकि इसमें क्या है लगातार आपकी फसल लंबी चलने वाली है, तो आप इसमें ड्रिप और मल्चिंग में इन्वेस्ट कर दीजिए, क्योंकि ये आपको काफ़ी अच्छा जो है वह बेनिफिट दे करके जाने वाला है। तो आप ड्रिप और मल्चिंग में इन्वेस्ट करेंगे तो एक लाख रुपए उसका आ जाएगा। फिर अगर आपका जो है फील्ड प्रिपरेशन और फर्टिलाइज़र और दवाई ये सारी चीज़ों का तो अलग छोड़ दीजिए, तो इस तरह से एक लाख तीस हज़ार रुपये आपका कॉस्ट बनेगा ही। उसके बाद फिर आप इसमें खेती में आ सकते हैं। अब साथियों जैसे कि किसी भी चीज़ के फ़ायदे भी हैं तो उतने नुकसान भी हैं। तो सबसे पहले नुकसान तो आप समझ ही चुके होंगे कि इसका कॉस्ट जो सबसे पहले आपके मन में आया होगा, कॉस्टली बहुत ज़्यादा है, क्योंकि नॉर्मल हमारे प्लांट जो होते हैं एक से डेढ़ रुपये, एक रुपये तीस पैसे ऐसे कुछ में आ जाते हैं। ये हमको दस रुपये पड़ रहा है, मतलब दस गुना जैसे बोल सकते हैं। तो एक कॉस्ट का आता है। तो इस तरह से इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है और फ़ायदे तो काफ़ी सारे हैं। तो अभी आप लोगों को मैंने वीडियो सारे दिखाए तो वहाँ पर काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा ग्राफ्टिंग का, काफ़ी अच्छी तकनीक है। आप लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्दी मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।